नमस्कार, आप सभी का MS Classes में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य में नई समीक्षा। बीसवीं शताब्दी तक काव्य समीक्षा में अनेक वाद और आंदोलन हमारे सामने आए हैं। सभी वाद अपने अपने युग में अपने अपने ढंग से कला तथा काव्य को पहचानने की कोशिश में प्रयत्नशील रहे। वे सभी अपनी अपनी दृष्टि से काव्य को स्वरूप प्रदान करते हैं, उसकी पहचान, संरचना व उद्देश्य का विवेचन भी करते हैं। नई समीक्षा पूर्ण रूप से नए व पुराने सिद्धांतों का समावेश है। इसमें रिचर्ड्स के अर्थ सिद्धांत, इलियट के समूर्तन विधान, एम्पसन के अनेकार्थ सिद्धांत, रेमस के शब्दार्थ विधान, बुक्स के विरोधाभास, ब्लेकमर के भंगिमा व हावभाव सिद्धांत, एलन टेट के तनाव सिद्धांत व विमसाट के साहित्य में मूर्त सार्वभौम की मान्यता को समाहित किया जाता है। इन सभी सिद्धांतों में एक आंतरिक संगति है। नई समीक्षा में भाषा का एक सर्वाधिक महत्व है। नई समीक्षा कृति को एक अखंड वस्तु के रूप में स्वीकार करती है। यह संवेदना व शिल्प के बीच के अंतराल को नहीं मानती। यदि रचना को खंड रूप में तोड़ तोड़ कर मूल्यांकित किया जाए तो उसका सारा सौंदर्य समाप्त हो जाएगा और वह निर्जीव कंकाल मात्र रह जाएगा। यदि नई समीक्षा सदा केंद्र से ही कृति को अपने मुख्य रूप से देखती है, परंतु कृतिकार उसके परिवेश व उद्देश्य को मान्यता देते हैं। यह जड़ परंपराओं में कोई आस्था नहीं रखती, परंतु जीवन की गयात्मकता एवं जीवंतता में विश्वास रखती है। इसलिए इसमें आधुनिक चेतना का बोध स्पष्ट होता है। इस समीक्षा में विद्वता को अनिवार्य माना गया है। पूर्वोक्त समीक्षकों में अधिकांश नई समीक्षा के प्रवर्तक, प्रतिपादक व समर्थक रहे हैं। नई समीक्षा कोई नया समीक्षा सिद्धांत प्रस्तुत नहीं करती, यद्यपि यह एक कलावादी आंदोलन के समान ही है, जो कलावाद की एक शाखा है जिसमें किसी भी कृति की समीक्षा कृति के आधार पर ही किए जाने का आग्रह है। प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक के कला, साहित्य, चिंतन अथवा समीक्षा के इतिहास पर यदि नज़र डाला जाए तो वह स्पष्ट है कि इस युग में यदि साहित्य के मूल्यों अथवा उसके वस्तु पक्ष व सामाजिक प्रभाव आदि पर बल दिया जाता है तो उसके परवर्ती युग में उसकी रचना के रूप व शिल्प पक्ष को भी महत्व मिलता रहा है।
जहाँ क्लासिकल या अभिजात्यवादी या शास्त्रवादी, नव्य शास्त्रवादी, मूल्यवादी रचनाकार व व्यक्ति को अधिक महत्व देते रहे हैं। वहीं स्वच्छंदतावादी, कलावादी व नई समीक्षावादी आंदोलन कृति को विशेष व मुख्य प्रतिपादी मानते हैं। उसी क्रम में चिंतन की प्रक्रिया में बीसवीं शताब्दी में नई समीक्षा का आंदोलन चल पड़ा। आज प्रत्येक क्षेत्र में आधुनिकता बोध की लहर के परिणाम स्वरूप नयापन दिखाने का प्रयत्न है। नई कविता, नई कहानी, नवगीत, नव नाटक आदि तदनुसार की नई समीक्षा को आधुनिकता बोध व वैज्ञानिकतापूर्ण दृष्टि से उसका परिणाम माना जा सकता है। नई समीक्षा कुछ विशेषताएँ लिए हुए है। पहले तो कृति का महत्व देती है। नई समीक्षा में सबसे पहले समीक्षा के लिए कृति व रचना का ही महत्वपूर्ण स्थान है। उस कृति के रचनाकार, उसके जीवन और युगीन परिस्थितियाँ, उसकी रचना के प्रेरणा स्रोत, रचना प्रक्रिया, रचनाकार की जो मानसिकता है, रचना का ऐतिहासिक पक्ष है, उसमें निहित दर्शन, समाज, संस्कृति, नीति, उपदेश या उसकी उपयोगिता आदि बातें नई समीक्षा के क्षेत्र से, विचार क्षेत्र से ही बाहर है। ये रचना की या तो पूर्ववर्ती है या फिर परवर्ती। अतः रचना की समीक्षा उसमें निहित गुण दोष विवेचन से उनका कोई सरोकार नहीं है। अतः यह नई समीक्षा के लिए केवल एक कृति ही विचारणीय वस्तु है। दूसरी विशेषता, इसमें रूप रचना पर विचार किया जाता है। जब कृति पर विचार करते हैं तब सर्वप्रथम उसकी भाषा ही रूप रचना आती है और यही नई समीक्षा का प्रमुख विचार बिंदु है। शब्दावली, शब्दों की बुनावट, पच्चीकारी अर्थ का ढांचा, शब्दागत अर्थ, श्लेष, संदेह, विरोधाभास, सादृश्य, विधान, भावावेग, आद्यंत गति व अर्थ निर्वाह तथा अनेक प्रकार की सजावट या अलंकृति आदि बातें नई समीक्षा के अंदर अंतर्गत विचारणी होती है। तीसरे, शैली विज्ञान नई समीक्षा में आलोचक की दृष्टि वैज्ञानिक होती है। उसमें बहुत कुछ विचार के तत्व, शैली विज्ञान के तत्व भी होते हैं। नई समीक्षा कृताकृति, कलाकृति की अखंडता को स्वीकार करती है। उसके विचार से उसके रूप पक्ष और वस्तु पक्ष को अलग अलग या खंड खंड करके नहीं देखा जा सकता।
दोनों ही मिलकर एक समन्वित इकाई का निर्माण करते हैं, तभी वह रचना रचना कही जा सकती है। नई समीक्षा के अंतर्गत शब्द विधान के साथ साथ प्रतीक विधान, लय, शब्द, भंगिमा, विरोधाभास, तनाव आदि को लेकर जो अलग अलग समीक्षकों ने विचार व्यक्त किए हैं। कुछ विद्वान इस संबंध में मानते हैं कि विषमता, लय और बिंब कविता में महत्वपूर्ण होते हैं। नई समीक्षा में कविता शब्द विधान या अर्थ विधान की बनावट होती है। शब्द विधान प्रधान होता है और वही मुख्य काव्य सौंदर्य को संपादित भी करता है। नई समीक्षा में भंगिमा के अंतर्गत शब्द रचना, लय, छंद, अलंकार सभी कुछ आता है। इसके अंतर्गत जो जीवन मूल्य, नैतिकता, विचार आदि कृति के जो भी पोषक हैं, जो पोषक तत्व हैं, उन पर नई समीक्षा में मूल दृष्टिकोण यही है कि कृति में देखा जाए कि वस्तु, भाव और विचार पक्ष किस तरह से रूप रचना अर्थात शब्द, लय, अलंकृति या कथन की कथोपकथन की भंगिमा में मिलकर एक रूप हो गया है या फिर दोनों पक्ष मिलकर उस रचना को सौंदर्य प्रदान करते हैं। रचना की सूक्ष्मता व गहराई से अध्ययन करना भी नई समीक्षा की एक महत्वपूर्ण then है। इससे पहले समीक्षा बिना कृति को पढ़े ही उसकी परिस्थितियों, परंपराओं और इतिवृत्तों को लेकर ही की जाने लगी थी, परंतु बहुत से लोग रचना को पढ़े बिना ही उसकी आलोचना व व्याख्यान करने लगे थे। इस प्रवृत्ति को रोकने में नई समीक्षा का एक विशिष्ट व महत्वपूर्ण योगदान है नई समीक्षा का। नई समीक्षा रचना या कविता को शुद्ध रूप में देख।